स्टांडरेट सब्जेक्ट ड्रोइंग टोपिक है फेमस आर्टिस इंट्रोडक्शन तो यहां पे हम फेमस आर्टिस के बारे में इंट्रोडक्शन जानेंगे यहाँ पे जो डिस्पले में है सबसे पहले आर्टिस है अमरिता शेर्गिल तो अमरिता शेर्गिल के बारे में हम बात करेंगे अमरिता शेर्गिल का जन्मा 1913 में हुआ था और उनकी देद 1941 में हुई थी अम्रिता शेर्गिल का जन्म हैंगरी के केपिटल बुड़ापिष्टा में हुआ था उनकी माता से उनको मुजिक और आर्ट का एनकावरेजमें मिला था याने के उनसे प्रेणा गिली थी अम्रिता ने पेरिस में यूसिया सिमोना के पास रहकर आठ एजुकेशन लिया था अम्रुता शेर्गिल के पिक्चर यंग गल को पेरिस की इंस्टीटूट ग्रान्द सेलो से गोल्ड मेडल मिला था इंडिया के अजन्ता की कला से इंस्पिरेशन लिया था और उसमें से इंस्पिरेशन याने के प्रेणा लेके रेड, ब्लेक, वाइट और ग्रे कलर्स को सिलेक्ट करके उसने अपनी स्पेशल आर्ट स्टाइल क्रियेट की थी इंडियन कल्चर को भी उसने अपने पिक्चर्स में जगह दी थी उनके आर्ट में फ्रेंच आर्टिस सेजा और ओल गोंगा का प्रवाव था और उनके जो फेमस पिक्चर जो है फेमस बेंटिंग है उसमें तो केमल और बर्ड ट्री गल और बनाना सेलर है इनके और भी कई अच्छे पिक्चर्स है जो आप गूगल पे देख सकते हैं दूसरे फेमस आर्टिस है माइकल एंजेलो माइकल एंजेलो का जन्मा 1465 में हुआ था और उनकी डे 1564 में हुई थी माईकल एंजलो का जन्मा इटाली के फ्लोरेंस में हुआ था वो वर्ल्ड में स्कल्प्चर और ट्रोइंग से जाने जाते थे ट्रोइंग से मशूर थे सिर्फ 18 साल की उम्र में ही उन्होंने मेडोना स्कल्प्चर बनाया था बेटिकन में आये हुए सिस्टाइंग चेपल में उन्होंने बनाये हुए पैंटिंग्स और स्कल्प्चर वर्ल्ड फेमस है उनकी यहां आठ उनकी स्रेश्टता और महानता को पुर्वार कर भी है अठाइस साल तक उन्होंने वहाँ पेंटिंग्स और स्कल्प्चर पे वर्क किया वहाँ ग्रेट आर्टिस्स, स्कल्प्चर्स, आर्किटेक्ट और पोएट थे उनकी फेमस वर्क में पिएटा, मेडोना, तो लास्ट जज्जमेन एंड, स्लेव याने के मरता हुआ बुलाम है उनकी आर्ट आज भी आर्ट लवर को इंस्पिरेशन करती है याने के प्रेणना देती है इनके काफी सारे पेंटिंग्स यी आपको गुगल पे देखने को बिलेंगे तिसरे महान आर्टिस है लियोनाडो द विंची लियोनाडो द विंची का जन्म 1422 में हुआ था और उनकी डेट 1519 में हुई थी लियोनाडो द विंची का जन्म इटाली के विंची गाउं में हुआ था एसा माना जाता है कि पूरे यूरोप में मल्टी डायमेंशनल पर्ष्टालिटी लियोनाडो द विंची के अलावा किसी ओर की हो ही नहीं शक्ति है वहाँ क्यूंके वहाँ एक चित्रकार, शिल्पकार, आर्किडेक्चर, एंजिनियर और साइन्टीस्त थे उनका पेंटिंग मोना लीसा जो है वो वर्ल्ड में फेमस है आप सभी जानते हैं उनकी क्रियेशन और एनाटोमिकल ड्रोएंग के लिए वहाँ वर्ल्ड में फेमस है न्यू मिलान सिटी के प्लानिंग में उसका स्पेशल कंट्रिविशन है उनके फेमस पेंटिंग में लाष्ट सपत मोस्ट फेमस है याने के आखरी बोचन यहाँ एक दिवाल के उपर बनाया हुआ पेंटिंग है जो वर्ल्ड फेमस है फेमस आर्टिस राफाईल राफाईल आर्टिस का चन्म 1483 में हुआ था और उनकी डेट 1520 में हुई थी राफाईल का बर्थ यूरोप के रोम में हुआ था उनके फादर पेंटर थे पॉप के इन्विटेशन से रोम को अपना वर्गिंग प्लेस बनाया था बाइबल के इंसीडेंट्स को लेके उन्होंने पेंटिंग क्रियेट किये थे उनके कलर कॉंबिनेशन एट्रेक्टिव से उनके पिक्चर्स क्रियेशन बहुत एप्रिशेटेट है उनकी ड्रोइंग एबिलिटी पिक्चर्स में ग्रेट्फूल फिगर के वज़े से ही लोकुरिये है विजन ओप रियालिटी पर उनके पेंटिंग की स्पेशालिटी है वेटिकल प्लेस में उनकी कला ने उनको महान बनाया है सिर्फ साड़त्रिस साल की एज में ही उनकी ड्रोइट हो गई थी